नमस्कार, आज हम लोग बनाने वाले हैं चुकंदर की खट्टी मीठी चटपटी सी लौंजी गलका चटनी, जो भी नाम दे लें, इसे अचार भी कह सकते हैं क्योंकि इसे लंबे समय तक रख करके खा सकते हैं। लेकिन ये बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस होती है, इतनी ज़्यादा कि अब तक की चुकंदर से बनने वाली सभी रेसिपीज़ में यह आपको सबसे ज़्यादा पसंद आएगी और जितना पसंद आएगी उसके साथ ही आपके हीमोग्लोबिन के लेवल को भी बढ़ाने वाली है। तो इसे ट्राई ज़रूर कीजिए। रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, साथ ही चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। हम लोग चुकंदर की लौंजी बनाने के लिए सबसे पहले 300 ग्राम चुकंदर को अच्छे से धो करके छील करके इस तरह से चौकोर टुकड़ों में कट करेंगे। तो ऐसे शेप में कट करेंगे तो ये ज़्यादा टेस्टी बनने वाली है रेसिपी। तो ऐसे ही चौकोर टुकड़ों में इसको कट कर लीजिए और इसी के साथ में हम थोड़ी सी चीनी लेने वाले हैं। तो चुकंदर पहले ही मीठा होता है इसलिए हमने यहाँ पे सिर्फ 100 ग्राम के लगभग चीनी ली है। आप इसे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ा सा कम या ज़्यादा कर सकते हैं। साथ में हम यहाँ पे पंच फोरन मसाला ले रहे हैं। ये पंच फोरन मसाला सौंफ, जीरा, मेथी, कलौंजी और राई, इन पांचों चीज़ों का मिक्स होता है, बराबर मात्रा में नहीं मिलाते हैं। और ये एक चम्मच हम यहाँ यूज करने वाले हैं तड़का लगाने के लिए। कुछ सूखे मसाले लेंगे। तो चलिए यहाँ पे हमने एक कढ़ाई रख दी है गैस पे, ऑयल डाल दिया है, उसमें मस्टर्ड ऑयल डाला है एक बड़े चम्मच के लगभग, और उसी में पंच फोरन मसाला एक चम्मच डाल दिया है और इसे अब हम क्रैकल होने देंगे। इस मसाले से लौंजी का टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है, तो आप ये पूरे मसाले ज़रूर यहाँ पे डालें। और इसके बाद जब ये चटक जाएंगे तो हम इसमें डाल देंगे ये चौकोट टेस्टी और healthy से चुकंदर, और इनको हाई फ्लेम पे रख करके हम 1 से 2 मिनट तक इसी तरह से भून लेंगे। तो कोई भी स्टेप आपको मिस नहीं करना है, बिल्कुल इसी तरह से आपको बनाना है। तो ये आपकी लौंजी बहुत ही बढ़िया बनने वाली है। तो हम इसमें अभी थोड़ा सा हल्दी पाउडर और थोड़ा सा टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे और उसके बाद इसे 2 मिनट तक भून लेंगे। भूनने के बाद फिर हम इसे कवर करके पकाने वाले हैं। वो इसलिए कि जब हम इसको भून लेते हैं ना तो इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा ही निखर करके आता है। तो आप इसे 2 मिनट पहले भून लें। यहाँ देखिए 2 मिनट हो गए हैं, जो इन टुकड़ों के किनारे हैं ना वो हल्के हल्के से सिकुड़ने लग गए हैं और आपको देख के पता लग रहा होगा थोड़ा सा भुन चुके हैं। तो अब हम थोड़े से मसाले, जैसे कि यहाँ पे लाल मिर्च पाउडर डाला है, टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल लें, 1 चम्मच धनिया पाउडर डाला है, थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर डालेंगे। इन सभी मसालों को इस चुकंदर में मिक्स करेंगे और फिर हम इसे कवर करके लो मीडियम फ्लेम पे पकाने वाले हैं इनके सॉफ्ट होने तक। और यहाँ मैं आपको बता दूं, अगर जैसे बासी चुकंदर होते हैं ना उसमें ज़्यादा मॉइस्चर नहीं होता है, थोड़े सूखे से हो जाते हैं, तो आप थोड़ा पानी डाल सकते हैं। लेकिन अगर आप पानी बिना डाले पकाएंगे इसे लो मीडियम फ्लेम पे या लो फ्लेम पे, तो इसका टेस्ट ज़्यादा अच्छा आएगा और ज़्यादा ड्यूरेबल बनेगा। तो यहाँ हमने 2-3 बार बीच में चला दिया था और अब ये चुकंदर अच्छे से कुक हो रहे हैं। ये देखिए, इस तरह से ये कुक हो गए हैं, सॉफ्ट हो गए हैं। एक हम चेक कर लेते हैं, ये देखिए थोड़ी सी कसर बाकी है, तो बस इसी स्टेज पे हमें शुगर डालनी है। पक गए हैं, बस हल्के से ये कसर बाकी है, जैसे 90% पक चुके हैं लगभग। तो इसमें हमने 100 ग्राम चीनी डाल दी है। थोड़ा सा इलायची पाउडर डाल दीजिए, मैंने इलायची और चीनी थोड़ी सी पीस करके रखी है, वो डाल देती हूँ यहाँ पे। इन्हें मिक्स करिए। लो फ्लेम पे चीनी के मेल्ट होने तक इसे पकाना है और ये सुपर healthy सी रेसिपी आपकी बन करके तैयार होगी। ज़्यादा इसमें कुछ आपको प्रिपरेशन नहीं करनी होती, ज़्यादा मेहनत नहीं करनी होती है, लेकिन ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस बनती है। और अब हम इसमें सिर्फ बाद में थोड़ा सा चाट मसाला आप डाल सकते हैं, वैसे अमचूर पाउडर डालने वाले हैं। यहाँ देखिए चीनी अच्छे से मेल्ट हो गई है, कितना बढ़िया सा दिख रहा है ना ये लौंजी का कलर। तो बस अब हम इसमें अमचूर पाउडर डाल देंगे। इस समय आम भी आ रहे हैं कच्चे, तो आप कच्चा आम डाल सकते हैं, 1 या 2 मीडियम साइज़ के, जैसा खट्टा आप पसंद करें, या फिर आप इमली का पल्प डाल सकते हैं। तो इसे खटास के लिए कुछ डालना है, और ये सब ना डालना चाहे तो आप नींबू का रस भी लास्ट में इसमें 1 से 2 नींबू का रस इसमें निचोड़ सकते हैं गैस का फ्लेम ऑफ करने के बाद। अभी यहाँ में मैं अमचूर पाउडर डाल रही हूँ 2 छोटे चम्मच, और इसे अच्छी तरह से इसमें मिक्स करेंगे। 1 से 2 मिनट और हम इसे खुला रख के पकने देंगे ताकि इसमें थोड़ा सा इसमें जो पानी पानी सा दिख रहा है ना, थोड़ा सा थिक हो जाए। वैसे ये ठंडा होने के बाद काफ़ी थिक हो जाता है, तो बहुत सुखाना नहीं है हमें, बस 1-2 मिनट के लिए पका लेते हैं। तो बस ये देखिए 2 मिनट हो चुके हैं, बहुत ही बढ़िया से इसकी ग्रेवी भी काफ़ी थिक हो गई है और बहुत बढ़िया सी ये चटनी, लौंजी या अचार बनके तैयार है। इसे आप रख करके 15 से 20 दिन तक आराम से खा सकते हैं, ये बिल्कुल ख़राब नहीं होती है। तो इसे किसी भी एयर टाइट कंटेनर में रखिए, फ्रिज में रख दीजिए और आराम से 15 से 20 दिन या 1 महीने तक इसे एंजॉय कीजिए। इससे आपका हीमोग्लोबिन लेवल भी बढ़ेगा और इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा है। यहाँ देखिए कितनी बढ़िया टेस्टी सी चटपटी सी चटनी बनकर के तैयार है। वैसे हमें चुकंदर का टेस्ट पसंद नहीं आता है, लेकिन ये चटनी बहुत ही यमी लगेगी और आप इसे रोज़ बनाना पसंद करेंगे। ये देखिए स्पून में मैं उठा के दिखा रही हूँ, कलर भी बहुत बढ़िया है और ये बहुत डिलीशियस बनती है। तो इसे बनाइए, खाइए और जब पसंद आए तो कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए कि रेसिपी आपको अच्छी लगी है। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ में। Till then bye bye, have a nice.